नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Railway के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक के बारे में, करंट अफेयर के बुक के बारे में। और ये मुझे लगता है कि सबसे अच्छा करंट अफेयर का बुक है, spark publication का ये बुक है। इसमें आपको जनवरी 2021 तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। टॉपिक वाइज आपको हर एक टॉपिक को इसमें कवर किया गया है। Railway के कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर के भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टॉपिक वाइज दोस्तों इसमें कवर किया गया है। तो इससे अच्छा बुक तो मुझे करंट अफेयर का अभी तक नहीं दिखा है फिलहाल, जो कि आपको बहुत जल्द रिवीजन करवा दे। अब यहाँ पे देखिएगा, शॉर्ट में टॉपिक बताया गया। सबसे पहले आप देखिएगा Railway संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दिया गया। उसके बाद rrb में पूछे गए 800 से ज़्यादा करंट अफेयर के question topic wise objective question यहाँ दिए गए हैं। जनवरी 2020 से जनवरी 2021 तक के वन लीनियर क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद करंट अफेयर कौन कहाँ पे है ये आपको देखने को मिलेगा। कोविड नाइन्टीन के बारे में देखने को मिलेगा। सैन्य अभ्यास है, रैंकिंग और रिपोर्ट से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। आत्मनिर्भर भारत 3.0 से भी आपको टॉपिक कवर किया गया है। आत्म, आर्थिक समीक्षा, केंद्रीय और राज्य सरकार की योजना, पुरस्कार और खेलकूद, सभी टॉपिकों को दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से कवर किया है। तो दोस्तों अभी तक मुझे ये बुक बहुत अच्छा लगा। चलिए इसके अंदर के हम देखते हैं, आ, इंडेक्स को देखते हैं, विषय सूची को देखते हैं। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो जो करंट अफेयर है टॉपिक वाइज पहले आपको बताया गया है, ठीक है, जो मैंने बोला वही चीज़ यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ नीचे में करंट अफेयर ऑब्जेक्टिव, वो भी टॉपिक वाइज आपको दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से देखने को मिलेगा। और यहाँ Railway के ही क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे एसएससी के भी क्वेश्चन है, जो हाल फिलहाल में एग्जाम हुए उनके भी क्वेश्चन को कवर किया गया है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे सबसे लास्ट में, तो यहाँ पे देखिए वन लीनियर के फॉर्म में आपको जनवरी से लेके जनवरी 2020 से फरवरी 2020 से लेके जनवरी 2021 तक आपको दिया गया। तो दोस्तों 104 बुक है, 104 पेज, लगभग इसमें कितने पेज है मैं आप लोग को बता देता हूँ। लगभग इसमें एमआरपी दोस्तों इस बुक का होगा 100 रुपये, ठीक है, मैं दिखा दूंगा। लगभग इसमें जो बुक के पेज है ना, नंबर ऑफ पेज है 104 पेज यहाँ दिए गए हैं, लगभग 104 पेज यहाँ दिए गए हैं। और हर एक टॉपिक को कवर किया है। जैसे पहला टॉपिक देखिएगा, पहला टॉपिक है Railway परीक्षा महत्वपूर्ण नवीनतम जानकारी है। मतलब Railway के बारे में जो भी अभी चेंजेज हुआ है उसको बहुत अच्छे तरीके से यहाँ सजा के दिया गया है। जैसे पहला टॉपिक देखिए, रेल योजना हो गया, रेल निजी ट्रेनों को लॉन्चिंग वर्ष से घोषणा। उसके बाद यहाँ देखिएगा भारतीय रेल के सबसे शक्तिशाली इंजन का परिचालन। यहाँ देखिएगा आगे भी देखिएगा आंजी खाद ब्रिज। तो जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है Railway के लिए उन सभी टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों यहाँ कवर किया गया, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से इनको कवर किया गया, यहाँ आप देख सकते हैं।
आगे आगे अगर हम बात करें, ठीक है, अगला टॉपिक देखिएगा कौन कहाँ पे है, तो ये तो हर एक बुक में आपको देखने को मिल ही जाएगा। उसके बाद मैं आप देखिएगा हर एक टॉपिक को दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से यहाँ कवर किया गया। यहाँ देखिए केंद्र शासित राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल और उनकी राजधानी को भी लिखा गया एक ही साथ, यूटी को भी कवर किया गया, आठ यूटी को यहाँ देखिएगा कवर किया गया। अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां यहाँ दिया हुआ है, राष्ट्रीय नियुक्ति, अंतर्राष्ट्रीय नियुक्ति, सभी कुछ आपको देखने को मिलने वाले हैं यहाँ पे। उसके बाद चर्चित व्यक्ति जिनका निधन हुआ हाल फिलहाल में, उनके बारे में भी यहाँ दिया हुआ है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी भी आपको देखने को मिलेगा, एक एक जानकारी यहाँ देखने को मिलेगा कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड। सिर्फ दो पेज में कवर किया गया है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ कवर किया गया है, ठीक है। देखिए आगे देखिए, आगे देखिए सैन्य अभ्यास को भी बहुत अच्छे तरीके से कवर किया गया, रिपोर्ट सूचांक भी बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों यहाँ कवर किया गया। मैंने पहले भी बुक लिया तो मुझे तो अच्छा लगा था हमेशा। नवीनतम पुस्तक के को भी कवर किया है जो कि Railway के एग्जाम में पूछा जाता है। वेब एप्लीकेशन, वेब पोर्टल जितने भी है सभी को कवर किया गया, एक साथ कवर किया गया। उसके बाद देखिएगा आत्मनिर्भर भारत हो गया, आर्थिक समीक्षा हो गया, जनगणना 2011 हो गया, ठीक है, केंद्र सरकार की योजना, राज्य सरकार की योजना, ठीक है, सभी चीज को इसमें कवर किया गया। उसके बाद आप देखिएगा पुरस्कार सम्मान को भी बहुत अच्छे तरीके से सजा के इसमें कवर किया गया, बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों अरेंज किया गया और डिटेल भी यहाँ दिया हुआ है, तो जो कि मुझे अच्छा लगा। इतना डिटेल में और किसी बुक में शायद मुझे देखने को नहीं मिला। इस बुक में दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से क्षेत्र भी लिखा है कि कौन से क्षेत्र के लिए दिया जाता है, सभी कुछ को इनामी राशि भी लिखा हुआ है, तो ऐसे आपको बहुत कम बुक में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो दोस्तों ये जो बुक है बहुत अच्छा बुक लग रहा है मुझे। खेल कूद को भी देखिए काफी ज्यादा अरेंज करके इन्होंने दिया गया है। सबसे पहले अंडर नाइन, अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप के बारे में, फिर महिला आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के बारे में, हर एक चीज को एक जगह यहाँ कवर करने का कोशिश किया है। तो ये दोस्तों बुक है, कुल मिला के बहुत ही सॉलिड बुक है। देखिए स्टेडियम दिया हुआ है, कौन कौन सा स्टेडियम अभी हाल फिलहाल में चर्चा में था वो भी कवर किया गया है, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे हर एक टॉपिक को इसमें कवर किया गया, ठीक है, हर एक टॉपिक को दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से कवर किया गया। अब देखिए दोस्तों इस बुक में मुझे अच्छा क्या लगा, यहाँ देखिए Railway सामान्य ज्ञान लिखा हुआ है, वस्तुनिष्ठ, और यहाँ जो क्वेश्चन दिया हुआ है Railway एनटीपीसी के जितने भी Railway के क्वेश्चन आए थे पिछले साल सभी क्वेश्चन को दिया गया है। इससे आपको ये पता चलेगा कि एनटीपीसी का नेचर कैसा है, एग्जाम का नेचर कैसा है, कैसा क्वेश्चन पूछता है। और यहाँ नीचे आंसर दिया हुआ है, ठीक है, ऊपर क्वेश्चन दिया हुआ है, नीचे आंसर दिया हुआ है, तो बहुत अच्छा यहाँ बहुत अच्छे तरीके से लिखा हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय संगठन के बारे में लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद विश्व रिपोर्ट वैश्विक सूचांक भी यहाँ कवर किया गया है, ठीक है। ग्रुप डी के भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे।
सभी एग्जाम के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए एसएससी के ये क्वेश्चन है, 2020 का क्वेश्चन है, SSC CDR tier tier one का क्वेश्चन है, ये रिपोर्ट से पूछे जाते हैं। तो हाल फिलहाल में भी जो एग्जाम हुए उनको भी कवर किया गया अक्टूबर के महीने में। पुरस्कार सम्मान में भी कवर किया गया। देखिए एसएससी के क्वेश्चन दिख रहे होंगे यहाँ पे, पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तो लेटेस्ट क्वेश्चन भी आपको ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में कवर किया गया जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो दोस्तों इससे बहुत ज्यादा आप लोग को फायदा होने वाला है, क्योंकि इन्हीं सब क्वेश्चन को उठा के हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन रिपीट होते हैं। प्रमुख पुस्तक हो गया, वहां ये भी देखिए ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में हर एक एग्जाम के क्वेश्चन को कवर किया गया। Railway एनटीपीसी के भी, एलडीसी लेवल के, ग्रुप डी लेवल के, सभी लेवल के एग्जाम को कवर किया गया, ठीक है। आगे अंतर्राष्ट्रीय दिवस हो गया, जो अभी हाल फिलहाल में पूछे गए उनको अलग तरीके से कवर किया गया। तो ये दोस्तों मुझे बहुत अच्छा लगा इस, इस बुक का। भारत के प्रमुख त्यौहार, मेले, एक एक चीज को दोस्तों कुछ भी आपका छूटेगा नहीं, स्टैटिक भी हो जाएगा आपका, ठीक है। आगे देखिए नृत्य संगीत, ये भी आपको कवर किया गया यहाँ पे, तो स्टैटिक भी यहाँ कवर किया गया है। रक्षा प्रौद्योगिकी सबसे लंबा विश्व में भारत में प्रथम, ठीक है, ये भी कवर किया गया है। रक्षा प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष विज्ञान की करंट अफेयर के क्वेश्चन और बाकी सब क्वेश्चन, पुराने क्वेश्चन भी यहाँ कवर किए गए हैं। तो नए पुराने क्वेश्चन का ये संगम है दोस्तों, बुक है बहुत अच्छा है। नदी घाटी परियोजना हो गया, शब्दों का संक्षिप्त रूप हो गया जो महत्वपूर्ण है, चित्रकला के बारे में क्वेश्चन है। उसके बाद एक ही बुक से दोस्तों आपको काफी कुछ जा, जानने को मिलेगा। कंप्यूटर के लेटेस्ट क्वेश्चन आपको कवर किया गया है जो कि एग्जाम में, एनटीपीसी के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, सीजीएल के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, सभी को यहाँ कवर किया गया। तो दोस्तों इस बुक से आप लोग को बहुत फायदा होने वाला है। फिर यहाँ देखिएगा जनसंख्या के नवीनकरणीय नवीनकरण से यहाँ कवर किया गया, तो सभी कुछ यहाँ देख सकते हैं। एनटीपीसी के क्वेश्चन है, जनसंख्या एवं नगरीकरण, विश्व विरासत स्थल यहाँ कवर किया गया है, ठीक है। एसएससी के क्वेश्चन है, ये देख सकते हैं एसएससी का यहाँ क्वेश्चन है, ठीक है, ये दिख रहा होगा आपको। उसके बाद विश्व के प्रमुख स्थल, पर्यटन, नदियों, और यहाँ पे देखिएगा भारत के खनिज संसाधन, ठीक है, और विश्व प्रमुख देश हो जाएगा, उनके को कवर किया गया। भारत के झील और जल प्रताप हो गया। राजधानी मुद्रा जो हाल फिलहाल में पूछा गया है ग्रुप डी के एग्जाम में, Railway के एग्जाम में जो पूछा गया है, उन सभी को यहाँ कवर किया गया है। तो बहुत ही अच्छा दोस्तों, ये तो बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने सभी टॉपिक को कवर किया गया है। साथ में आप यहाँ देखेंगे तो वन लीनियर के फॉर्म में हर महीने का करंट अफेयर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, यहाँ देख सकते हैं वन लीनियर के फॉर्म में फरवरी का देखने को मिल रहा है आपको, मार्च का देखने को मिल रहा है, अप्रैल का देखने को मिल रहा है। तो ऐसे करके हर एक टॉपिक को इसमें दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है। तो कुल मिला के दोस्तों ये जो बुक है मुझे बहुत अच्छा बुक लगा। इस बुक की जो कीमत है मैं बता देता हूँ, इस बुक की जो कीमत है लगभग सौ रुपये होगा। सौ रुपये यहाँ देखिए लिखा हुआ है, चालीस परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेगा और ये बुक आपको साठ रुपये में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये बुक बहुत ही अच्छा बुक है।
बहुत कम समय में आपको बहुत अच्छे से रिवीजन करवा देगा, हर एक टॉपिक मिल जाएगा। करंट अफेयर तो आपको इस बुक से पता चलेगा, स्टैटिक जीके भी आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों इस बुक को आप लोग जरूर परचेज कीजिए और अगर कोई आपके मन में डाउट होगा इस बुक को लेके या किसी अदर बुक के बारे में आप लोग को जानना होगा तो मुझे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.